सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। श्री नंदीश्वर शिव महापुराण में पत्र आया, जिसमें महिला ने बताया कि 12 वर्ष से उनको संतान की प्राप्ति नहीं थी, बहुत परेशान हो गई थी, बहुत दुखी हो गई थी। सारे डॉक्टरों को दिखा लिया, खगड़िया के जितने भी डॉक्टर थे उन सभी डॉक्टरों को उन्होंने दिखाया, पर फिर भी उनका कोई लाभ प्राप्त नहीं हुआ। खगड़िया से बाहर जितने भी डॉक्टर थे उन सभी डॉक्टरों को भी दिखा लिया, फिर भी उनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई। फिर कोरोना काल में उनके किसी परिचित ने बताया कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा आती है, आप वो कथा क्यों नहीं सुनते। फिर उन्होंने कोरोना काल में कथा सुनी गुरुजी की, और दिसंबर में जब सोमवार की अष्टमी पड़ी थी तो उन्होंने सोमवार की अष्टमी वाला उपाय किया, जिसमें उन्होंने उपाय में बताया कि बेलपत्री के वृक्ष के नीचे ब्राह्मण और ब्राह्मणी को भोजन कराया, ब्राह्मण की गोद में उसके बच्चे को बिठा के भोजन कराया, और फिर पति और पत्नी दोनों ने उसी बेलपत्री के वृक्ष के नीचे बैठकर जो ब्राह्मणी ने झूठी खीर छोड़ी छोड़ी थी उसी का पान किया। पर ब्राह्मण और ब्राह्मणी को खिलाने से पहले बेलपत्री के वृक्ष के नीचे भोग लगाया और एक घी का दीपक लंबी बात का जलाया। बाबा से प्रार्थना करी तो उनको संतान की प्राप्ति हुई। संतान न होने की वजह से वह मानसिक तनाव में आ गई थी, क्योंकि जब भी लोगों के पास जाती तो लोग यही पूछते, तुम्हारे संतान नहीं हुई, कब संतान होगी, तुम्हारे पुत्र कब होगा, पुत्री कब होगी, कब माँ बन रही हो। ऐसे प्रश्न पूछ पूछ के वो मानसिक तनाव में भी आ गई थी। इसलिए उन्होंने लोगों से मिलना बंद कर दिया था, डिप्रेशन में चली गई थी। पर भोले बाबा की कृपा से सोमवार की अष्टमी के उपाय से ही उनको संतान की प्राप्ति हुई। सोमवार की अष्टमी अभी तो जा चुकी है, जब आएगी तब फिर से मैं आपके सम्मुख में ये उपाय प्रस्तुत करूंगा, ताकि जिन माताओं बहनों के संतान की प्राप्ति नहीं है वे संतान प्राप्त कर सके, उपाय करके भोलेनाथ पर विश्वास करें। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर।